दोस्तों नमस्कार, एक बहुत बड़ी खबर जो आई है यूपी polytechnic के बच्चों के लिए, वह खबर ये है कि यूपी polytechnic का जो फॉर्म फिलिंग की डेट थी उस डेट को बढ़ा दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आपने सही सुना, जो फॉर्म फिलिंग की डेट पहले उनतीस फरवरी थी उस डेट को फिर से बढ़ा दिया गया है। फिर से कहने का मतलब पहली बार बढ़ाया गया है डेट। अब नई डेट क्या है और फिर इस नई डेट का क्या असर पड़ने वाला है आपके एग्जाम में, क्या पेपर की डेट भी बढ़ सकती है। polytechnic entrance exam 2024 की जो डेट थी, पहले आपकी डेट 16 मार्च से 20 मार्च तक जो डेट रखी गई थी, क्या यह डेट आगे बढ़ सकती है या अभी भी एग्जाम आपका 16 मार्च से ही स्टार्ट होगा? क्या कहती है इस न्यूज की प्राथमिकता या इस न्यूज के रिलेटेड हम क्या संबंध निकाल सकते हैं? आज के इस वीडियो में हम इसी से रिलेटेड बात करने वाले हैं और हम आपको समझाने वाले हैं कि यूपी polytechnic 2024 के प्रवेश परीक्षा की फॉर्म, प्रवेश फॉर्म भर की डेट बढ़ जाने से पेपर पर क्या असर पड़ने वाला है। तो दोस्तों, अगर आप पहली बार Learning Day से जुड़ रहे हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो, अपने दोस्तों को जरूर शेयर करो और साथ ही साथ हमारे साथ टेलीग्राम, Instagram, WhatsApp ग्रुप पर जुड़ने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के माध्यम से आप जुड़ सकते हो। तैयारी कैसे करनी है शानदार, अभी मैं वीडियो में आपको आगे बताने वाला हूँ। दोस्तों, ये न्यूज़ का सोर्स जो है आप भी चेक कर सकते हैं, jeecup dot admission dot nic dot in आप गूगल पर डाल करके चेक कर सकते हैं। जब आप ये चेक करेंगे jeecup की ऑफिशियल वेबसाइट, फिर आप इसमें नीचे स्क्रॉल करते हुए जाएंगे, स्पेशली ये यूपी के लिए होती है। और जब आप दोस्तों नीचे स्क्रॉल करते हुए जाएंगे तब इसमें यह बताया गया है कि आपकी जो एग्ज़ाम की डेट है यहाँ पर आपको मिल जाएगा। इंफॉर्मेशन बुलेटिन में आपको नीचे एक बहुत इंपॉर्टेंट सा पॉइंट रेड कलर से मिल जाएगा। इसमें कहा गया है कि the last date of online application form has been extended for four dates. चार दिनों के लिए आपका जो फॉर्म फिलिंग की डेट है उसको बढ़ा दिया गया है। पहले जो डेट उनतीस फरवरी थी, अब उस डेट को चार मार्च कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, अब जो भी साथी अभी तक फॉर्म नहीं भर पाए हैं polytechnic entrance exam 2024 का, अब वो फॉर्म भर सकते हैं। चार मार्च तक फॉर्म फिल किया जा सकता है। अब उसके बाद कहा गया है कि extension is possible, no further date extension is possible, मतलब अब इसके आगे डेट बढ़ने के चांसेस बहुत कम हैं। अब फिर इसके बाद आपको यह भी बताया गया है कि candidate who has already submitted their application form, they can edit their details for correction in four dates. मतलब जो बात पूछी जा रही थी कि करेक्शन की डेट कब आएगी, तो इन चार दिनों में बच्चे करेक्शन भी कर सकते हैं और साथ ही साथ नए बच्चे फॉर्म फिलिंग भी कर सकते हैं। मतलब बोर्ड ने एक तीर से दो निशाने मारे हैं। पहला तो ये कि नए बच्चे फॉर्म फिल कर लें और जो बच्चे फॉर्म भर चुके हैं वो करेक्शन करना चाहें तो वो करेक्शन भी कर सकते हैं इसी बीच में। तो दोस्तों अब इसका असर क्या पड़ेगा आपके एग्जाम पे, तो मेरे हिसाब से अगर आपकी डेट 4 दिन बढ़ाई गई है फॉर्म फिलिंग की डेट, तब आपका एडमिट कार्ड जो 10 मार्च को आना था एडमिट कार्ड, अब मुझे लगता है कि इसकी भी डेट बढ़ेगी और आपका एडमिट कार्ड लगभग 15 मार्च के आसपास अनाउंस हो सकता है। और अगर आपका एडमिट कार्ड 15 मार्च से अनाउंस होगा तो जो चीज़ मैं आपको बहुत पहले बता चुका था कि आपका एग्जाम किसी भी कीमत पर 16 मार्च से नहीं हो सकता है, अब धीरे-धीरे ये कंफर्मेशन होना स्टार्ट हो गया है कि आपके एग्जाम की डेट बढ़ेगी। और जो एग्जाम की डेट होने वाली है दोस्तों, मैं फिर से कह रहा हूँ, मेरे हिसाब से लगभग 25 मार्च तक एग्जाम आपके होने स्टार्ट हो जाएंगे या फिर लगभग 25 मार्च तक आधे बच्चों के एग्जाम हो जाएंगे। तो कुल मिलाकर के आज के न्यूज़ में बस यहीं तक। अब मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप तैयारी अभी जस्ट स्टार्ट कर, कर रहे हैं तो आप तैयारी कैसे कर सकते हैं, तैयारी आपको कहां से करनी चाहिए। तो दोस्तों Learning Day पर डेली शाम को 7 बजे आप जुड़ सकते हैं एक शानदार क्लास से। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आप polytechnic entrance exam 2024 में शानदार तरीके से पढ़ाई करके government college लाना चाहते हैं तो आपके लिए गोल्डन चांस है, गोल्डन मौका है। आप क्या कर सकते हैं, आपको polytechnic entrance exam की तैयारी के लिए Learning Day के शानदार बैच, सफल बैच से जुड़ना चाहिए, जिसकी फीस आपको केवल और केवल एक सौ उनचास रुपये है। एक सौ उनचास रुपये में आपको यह पूरा का पूरा बैच मिल जाएगा, जिसमें आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ तीनों सब्जेक्टों की क्लासें बहुत बेहतरीन तरीके से आपको अवेलेबल करवाई जाएंगी। पहले इस कोर्स की फीस एक सौ उनतीस रुपये थी 26 फरवरी तक, यह डेट ओवर हो चुकी है। अब ये कोर्स आपको मिलेगा एक सौ वन, एक सौ उनचास रुपये में। कोर्स आपको खरीदना है, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको इन दोनों नंबर में से किसी भी एक नंबर पर संपर्क कर लेना है और आपको वहीं पर सफल बैच की पूरी जानकारी मिल जाएगी। इसके लिए आपको कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कोई ऐप आपको इंस्टॉल नहीं करना पड़ेगा। सिंपली आपको इस नंबर पर बात करना है, पेमेंट करना है। पेमेंट करने के बाद आपको टेलीग्राम पे ऐड कर दिया जाएगा, जहां पर हमारी क्लासें चलती हैं, मैथ की, फिजिक्स की, केमिस्ट्री के तीनों सब्जेक्टों की शानदार क्लासें। अब इस बैच में आपको जो सफल बैच है इसमें मिलेगा क्या क्या आपको दोस्तों, इसमें live class, recorded class, class, PDF notes, practice session और साथ ही साथ प्रीवियस ईयर पेपर का सोल्यूशन, ये 5 चीज़ें आपको शानदार तरीके से अवेलेबल करवाई जाएंगी इस सफल बैच में। तो दोस्तों उम्मीद है सभी साथी इस बैच से जुड़ करके अपनी तैयारी को बहुत शानदार तरीके से बहुत बेहतरीन बनाएंगे और इस बार 2024 के एग्जाम को क्वालिफाइड करके government college सभी के सभी बच्चे लेकर के जरूर आएंगे और Learning Day के साथ ही साथ अपने माता-पिता का नाम भी रोशन करेंगे। तो दोस्तों उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब, दोस्तों को शेयर, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। बैच में जुड़ने के लिए दोनों में से किसी भी नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार, टेक केयर, थैंक यू, जय हिंद प्यारे दोस्तों। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट टॉपिक पे, नेक्स्ट वीडियो पे और क्लास में। जय हिंद।